नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस निशुल्क ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Gyanarth Academy के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि थंबनेल देख के आप लोगों ने अंदाजा लगा लिया हम किस बारे में बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं भारत सरकार द्वारा निकाली जाने वाली एक बम्पर भर्ती की, जिसमें दसवीं पास सभी योग्य 18 से 23 साल के जो अभ्यर्थी है, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, उन सब के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना और महत्वपूर्ण भर्ती आ रही है जो उनके सपने साकार कर सकती है, बेरोजगारी से रोजगार की तरफ ले जाने वाले सपने जो है वो साकार कर सकती है। और नौकरी भी ऐसी अस्थायी नौकरी न होकर सीआरपीएफ की नौकरी, केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स जो है उसकी नौकरी, बहुत ही शानदार नौकरी आप लोगों के लिए उपलब्ध है, जो हमारे इस चैनल पर हम इसकी पूरी जानकारी आपको उपलब्ध कराएंगे। चलिए देखते हैं ये न्यूज आई कहां से है और कैसे कंफर्म हुआ है कि ये वैकेंसी आ गई है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले कल कल जो है A N I, Asian News International, जो एक भारत का ऑथेंटिक समाचार पत्र एजेंसी है, जो जो भारत की जितनी भी सूचनाएं होती है, भारत या भारत के बाहर की जो भारत से जुड़ी हुई सूचनाएं हैं, उनका विश्लेषण करती है और उनको लोगों तक पहुंचाती है। तो एएनआई ने क्या किया है, एएनआई ने एक पोस्ट डाली उनकी ट्विटर अकाउंट पर, जिसमें स्पेशली जो हमारा गृह मंत्रालय, क्योंकि देखिए सीआरपीएफ जो है वो गृह मंत्रालय के अधीन आती है, तो गृह मंत्रालय का एक लेटर जारी हुआ है, एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है 5 अप्रैल 2023 को। नोटिफिकेशन क्या कहता है? नोटिफिकेशन ये कह रहा है कि गृह मंत्रालय द्वारा एक भर्ती आयोजित की, की, की जा रही है, जिसमें कि लगभग एक लाख तीस हजार कांस्टेबल, जनरल ड्यूटी कांस्टेबलों की भर्ती होगी। और इसी नोटिफिकेशन के बाद जो ऑथेंटिक वेबसाइट है भारत सरकार के गृह मंत्रालय की, उस पर एक गजट जारी होता है। गजट क्या है? गजट भारत सरकार द्वारा जो महत्वपूर्ण सूचना है उसको जारी किया जाता है। इसमें राष्ट्रपति तक के सिग्नेचर होते हैं, तो गजट जारी होता है और गजट में आयोजित की जाती है इस भर्ती के बारे में सारी जानकारी दी जाती है। चलिए वो गजट भी आप लोगों के लिए लेके आए। अच्छा, अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत नीचे जो लाल बटन दिख रहा है आपको, उस पर जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसी ही जानकारी के लिए हमसे जुड़े रहिए। अपने कोई साथी जो ऐसे ही कांस्टेबल या सेना से जुड़ी किसी भर्ती की तैयारी कर रहा है और उसकी अधिकतम आयु अभी तेईस वर्ष क्रॉस नहीं हुई है, तो उनके लिए शानदार मौका है, उनको ये वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि अभी भर्ती आने में थोड़ा सा समय बाकी है। केवल नोटिफिकेशन जारी हुआ है भारत सरकार गृह मंत्रालय द्वारा, तो निश्चित रूप से ये भर्ती आएगी जरूर। कौन इसको आयोजित करवा रहा है, क्या आयु सीमा रहेगी, कितने इसमें पद आए हैं और इसमें जो हमारी भर्ती के पश्चात आपको जो है वेतन कितना मिलेगा उसके बारे में सारी जानकारी गजट में दी गई है। निश्चित रूप से आपके लिए उपयोगी वीडियो होने वाला है। तो अपने ऐसे साथी, सखा, आपका कोई पड़ोसी, आपका कोई रिश्तेदार, अगर उनका जो है कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने दसवीं पास की है और 18 से 23 वर्ष के बीच में है, तो उनके लिए महत्वपूर्ण जानकारी है, उनके साथ साझा जरूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं। और ये देखिए, ये है भारत का राजपत्र, भारत का राजपत्र है और ये पांच अप्रैल को जारी हुआ है। और इसको जो है गृह मंत्रालय गृह मंत्रालय जारी करता है और गृह मंत्रालय अधिसूचना के अंतर्गत स्पष्ट रूप से लिखा है कि एक भर्ती आयोजित करवाई जा रही है जिसमें कि लगभग जिसमें कि लगभग जो है एक लाख उनतीस हजार नौ सौ उनतीस पदों के लिए आयोजित होने वाली है। और ये जो है ये जो है इसका वेतन भी दे रखा है कि पे मैट्रिक्स तीन और सत्ताईस हजार इक्कीस हजार सात सौ और उनसत्तर हजार सौ के बीच में जो है इसका पे मैट्रिक्स जो होता है, ग्रेड पे जो होता है वो होगा। नेक्स्ट हम बात करें तो इसमें जो है इसकी योग्यताएं सारी दी गई है, जिसके बारे में हम आपको आगे डिटेल से समझाएंगे। चलिए देखते हैं विभाग कौन सा विभाग है। सीआरपीएफ, जैसा कि हमने पहले बता चुके हैं, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स द्वारा ये आयोजित किया जा रहा है। पद कौन सा है? पद है कांस्टेबल का पद है, जनरल ड्यूटी सिपाही का पद है, कांस्टेबल का पद है। नेक्स्ट बात करें कि कुल पद कितने हैं, तो एक लाख उनतीस हजार नौ सौ उनतीस पद होने वाले हैं, जिसमें से कुछ महिलाओं के, कुछ पुरुषों के, आगे हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। आवेदन प्रक्रिया कैसे आयोजित होगी? बिल्कुल ऑनलाइन ही होगी। अच्छा, आवेदन के बारे में आपको बता दूं कि ये जो परीक्षा आयोजित करवाने का कार्य करेगा वो करेगा एस एस सी। स्पष्ट लिखा है गजट में कि एसएससी द्वारा ये जो है आयोजित करवाई जाएगी, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा ये आयोजित की जाएगी। भाषा जो है वो हिंदी में। इसके बाद करें नौकरी का स्थान ऑल इंडिया। अच्छा, आपको पोस्टिंग कहाँ मिलेगी? देखिए सबसे अच्छी बात है कि इस वैकेंसी में जो है भारत के हर हिस्से में जहां जरूरत पड़ती है सीआरपीएफ की, जहां जरूरत पड़ती है सीआरपीएफ की, वहां आपको भेजा जाएगा। तो भारत के लगभग सभी जगह इनके जो हेडक्वार्टर हैं वहां आपको भेजा जा सकता है। तो निश्चित रूप से ऑल इंडिया की नौकरी है। भरा कहां जाएगा फॉर्म या वेबसाइट क्या है विभागीय, जहां आपको ये नोटिफिकेशन मिलेगा वो मिलेगा C R P F dot government dot in. इसका मतलब यह है कि सीआरपीएफ के ऑफिशियल साइट पर आपको इसके बारे में नोटिफिकेशन जारी होके मिलेगा। अभी तक जो आवेदन करने का नोटिफिकेशन है वो जारी नहीं हुआ, आपको स्पष्ट बता दूं, आप परेशान न हो, जाकर आप सीआरपीएफ की वेबसाइट चेक करें, बोलेंगे सर ने गलत बता दिया, ऐसा नहीं है, अभी तक जारी नहीं हुआ है नोटिफिकेशन। परंतु गृह मंत्रालय द्वारा इसकी जो है स्वीकृति प्रदान कर दी गई है, जिसमें पद और वेतन और आयु संबंधित जितनी भी वार्ताएं हैं वो सब कुछ बता दी गई है। अच्छा, हमारा जो टेलीग्राम पेज है जिसका लिंक हमारे इस डिस्क्रिप्शन में है और मैं आई बटन में भी आपको लिंक दे दूंगा, उस टेलीग्राम पेज पर भी जाकर आप जो है इसकी पूरी की पूरी पीडीएफ, नोटिफिकेशन की पूरी की पूरी पीडीएफ, जो भारत का राजपत्र जारी हुआ है उसकी पूरी की पूरी जो पीडीएफ है आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं भर्ती प्रक्रिया कैसे होगी, किस प्रकार से भर्ती किया जाएगा। तो सीआरपीएफ के जो पद हैं, एक लाख उनतीस हजार नौ सौ उनतीस जो पद है उसको एसएससी द्वारा आयोजित भर्ती में किया जाएगा। इसमें जो पुरुष, पुरुषों के लिए है वो लगभग एक लाख पच्चीस हजार, वन पॉइंट टू फाइव, दो सौ बासठ पद, एक लाख उनतीस हजार दो सौ बासठ पद जो है केवल पुरुषों के लिए, क्योंकि देखिए ये जो वैकेंसी है उसमें पुरुषों को, पुरुषों की सीटें ज्यादा है, तो पुरुषों को लगभग एक लाख पच्चीस हजार दो सौ, पच्चीस हजार दो सौ बासठ पद और महिलाओं के लिए चार हजार चार सौ सड़सठ पद रिजर्व किए गए, मतलब महिलाओं की भी भर्ती होने वाली है जिसमें लगभग चार हजार चार सौ सड़सठ पदों के लिए भर्ती होगी। निश्चित रूप से महिला और पुरुष दोनों के लिए, पुरुषों के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि उनकी पोस्टें बहुत अधिक ज्यादा है। क्योंकि देखिए 2024 का जो चुनाव आने वाला है तो हमारी जो सरकार है, जो केंद्र सरकार है, वो चाहेगी कि बेरोजगारों के लिए एक बड़ी भर्ती लेके आए जिससे बहुत सारे बेरोजगार जो है उनको नौकरी मिल सके और उनको जो है वो आसानी से वोट प्राप्त हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं शैक्षणिक योग्यता की बात करें। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इसकी स्पष्ट शैक्षणिक योग्यता है कि आप किसी भी राज्य या भारत सरकार द्वारा, किसी भी राज्य या भारत सरकार या केंद्र सरकार द्वारा जो मान्यता प्राप्त बोर्ड है, मान्यता प्राप्त बोर्ड है, वहां से मैट्रिक दसवीं या उसके समकक्ष, मतलब आपको कुल मिलाकर दसवीं के समकक्ष जितनी भी अर्हताएं होती है या डिग्री होती है वो अगर आपके पास है तो आप इसको जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। आयु सीमा की बात करें तो स्पष्ट है 18 से लेकर 23 वर्ष वाला व्यक्ति ही तो है इस भर्ती को दे सकता है। अब 18 से 23 कब मानी जाएगी? जब भर्ती आयोजित होगी तब एसएससी द्वारा या सीआरपीएफ के द्वारा निश्चित रूप से आपको एक दिनांक दी जाएगी। इसके बाद का कोई 23 साल का व्यक्ति है वो उसको नहीं दे सकता, क्योंकि अभी जारी हुई तो निश्चित रूप से 23 का जो अभी नहीं हुआ है वो इसके लिए एलिजिबल है, या अभी रिसेंटली 23 का हुआ है वो भी एलिजिबल माना जाएगा, क्योंकि निश्चित रूप से जब नोटिफिकेशन जारी होता है तो उस दौरान ही एक डेट दे दी जाती है और उस डेट से जो है वो 18 से 23 वर्ष के बीच वाला व्यक्ति जो है वो इस भर्ती को दे सकता है। निश्चित रूप से बहुत सारे विद्यार्थी इसके अंतर्गत आएंगे। नियुक्ति प्रक्रिया की बात करें तो सबसे पहले इसके अंदर होगा शारीरिक मापदंड। क्या होगा? शारीरिक मापदंड, मतलब इनके द्वारा, सीआरपीएफ के द्वारा जो न्यूनतम जो इन्होंने तय कर रखा है कि शारीरिक रूप से इतनी उसकी ऊंचाई चाहिए, उतनी उसकी हाइट चाहिए, वो शारीरिक मापदंड इसके अंतर्गत आता है। फिर शारीरिक दक्षता परीक्षा, मतलब आपको ये, ये हम बात करें दौड़ की या आपके जो शरीर की जितनी भी योग्यताएं हैं उनको जांचने का कार्य जो होता है वो शारीरिक दक्षता परीक्षा के अंतर्गत होता है। अब जब ये आप दोनों ये जो मेडिकल वाला जो पार्ट है वो पार्ट फिजिकल और मेडिकल वाला पार्ट जब पास कर लोगे तो उसके बाद आयोजित की जाएगी लिखित परीक्षा। उसके बाद होगी लिखित परीक्षा और लिखित परीक्षा के बाद जारी होगी मेरिट सूची और मेरिट सूची के बाद जो आपके डॉक्यूमेंट्स है उसका वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद फाइनल सूची जारी कर दी जाएगी सिलेक्शन की। तो निश्चित रूप से आप लोगों को जानकारी जो है इसका जो स्पष्ट नोटिफिकेशन आएगा उसमें मिल जाएगी, ऐसा कोई दिक्कत नहीं क्योंकि अभी गजट में इतनी सारी चीजें नहीं दी गई है। तो निश्चित रूप से आपको जो है शारीरिक मापदंड, शारीरिक दक्षता से संबंधित जितनी भी चीजें हैं वो आपको उसमें उपलब्ध हो जाएगी। इसके अतिरिक्त लिखित परीक्षा में क्या पूछा जाना है वो भी इसमें उपलब्ध होगा। मेरिट सूची जो है वो उसके बाद जारी होती है और दस्तावेज सत्यापन मतलब जो भी इसके लिए योग्यताएं मांगी गई, जैसे दसवीं की मार्कशीट होगी, सर्टिफिकेट हो गया, या आपका जो जाति प्रमाण पत्र है, या अतिरिक्त जितनी भी योग्यताएं होती है वो सब इसके अंतर्गत काउंट होगी। नेक्स्ट बात करें फीस की, तो इसकी फीस जो है बहुत न्यूनतम रखी जाती है, केवल सौ रुपये फीस रखी जा सकती है। अभी तक फीस के बारे में नहीं है, ये केवल अनुमान ही है। तो सौ रुपये इसकी फीस रहने वाली है। एस सी एस टी और एक्स सर्विसमैन और फीमेल के लिए कोई भी फीस आयोजित नहीं होगी, ऐसा माना जा सकता है। तय नहीं है, फिर भी हमारा अनुमान है, क्योंकि पूर्व पूर्व वैकेंसीज में यही फीस रखी गई थी, तो निश्चित रूप से आगामी वैकेंसीज में भी यही रखी जाएगी। तो आज की जो जानकारी है इसको इसको आयोजित करने का हमारा एक ही उद्देश्य था कि ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने अभी अभी दसवीं पास की है और 18 साल क्रॉस किया है, जो सेना, अग्निवीर या अन्य किसी भी सैनिक भर्ती की तैयारी कर रहा है, उनके लिए एक बेहतरीन मौका है सीआरपीएफ में कांस्टेबल बनने का। मेरे बहुत सारे मिलने वाले जो हैं वो इसी पद से भर्ती हुए थे और आज वो बड़े बड़े पदों पर, सूबेदार जैसे बड़े बड़े पदों पर जो है वो नियुक्त है और अच्छी खासी सैलरी लेकर वो अपना जीवन यापन कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से आपके लिए भी एक बेहतरीन मौका है, ठीक है। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने किसी एक, एक या दो साथियों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद साथियों।